Hello guys, Hal Elrod जब अपनी नई गाड़ी में जा रहे थे तब उनका बहुत ही बुरा कार एक्सीडेंट हुआ। छह मिनट तक उनकी सांसें रुक गई थी, वो ऑलमोस्ट मर ही गए थे। उनकी ग्यारह हड्डियां टूट चुकी थी और अगले छह दिनों में उनकी सात सर्जरीज भी हुई। इतना सब होने के बाद डॉक्टर्स ने उन्हें क्लियरली बोल दिया था कि वो अब कभी व्हील चेयर के बिना नहीं चल पाएंगे। लेकिन हैल ने डॉक्टर के एडवाइस के बावजूद ना सिर्फ चलना शुरू किया बल्कि चौरासी किलोमीटर्स की अल्ट्रा मैराथन में भी भाग लिया। उनका यह मिरेकल देखकर डॉक्टर भी हैरान थे कि ये कैसे हुआ। हैल अपनी इस प्रोग्रेस का क्रेडिट उन छह हैबिट्स को देते हैं जिनको उन्होंने अपने मॉर्निंग रूटीन में फॉलो करके ये मिरेकल किया। और दो हज़ार बारह में उन्होंने इस पर एक बुक पब्लिश की जिसका नाम है the miracle morning. तो उन छह हैबिट्स को बताने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप ऐसे ही अपने आप को और बेहतर बनाते रहे। हैल ने इन छह हैबिट्स को याद रखने के लिए नाम दिया है savers, S A V E R S. S मतलब है साइलेंस यानी शांति, जो हमारे डेली रूटीन दिनचर्या का सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है। हम सभी जानते हैं कि आजकल ज़िंदगी में कितनी भागदौड़ है, कितना स्ट्रेस है, इसलिए ये ज़रूरी है कि हम अपनी प्रायोरिटीज़, अपनी प्राथमिकताओं को चुनें और एक शांत जीवन जीने की कोशिश करें। शांत रहने से हम खुद के प्रति जागरूक हो पाते हैं और फिर हम किसी भी गोल को, किसी भी लक्ष्य को पा सकते हैं। और इसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं, प्रेयर कर सकते हैं, लंबी और गहरी सांस ले सकते हैं, या जो भी करने से आप शांति फील करें। बट हाँ, कोई गलत हैबिट का यूज़ ना करें, like smoke and all. A का मतलब है अफर्मेशन, यानी खुद को कोई पॉजिटिव मैसेज देना। मोहम्मद अली को तो आप जानते ही होंगे, ये वर्ल्ड के ग्रेटेस्ट बॉक्सर्स में से एक थे। इन्होंने अपनी लाइफ में टोटल इकसठ फाइट्स की थी, जिनमें से सिर्फ पांच फाइट्स ही वो हारे थे। वो हमेशा अपने आप से कहते थे कि मैं महान हूँ, मैं ग्रेट हूँ, और शायद इसलिए ही उनका निकनेम पड़ा the greatest. अगर आपको विश्वास है कि आप महान हैं तो यकीन मानिए आप महान बन ही जाएंगे, ये अपने आप को महान बना ही लेंगे। अगर कोई इंसान चाहे तो अपनी थॉट्स और अपने बिहेवियर से बदलाव ला सकता है, और ये हम मनुष्यों, हम इंसानों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इच्छा शक्ति, will power के दम पर ही हम अपनी वीकनेस पर काबू पा सकते हैं। और हर इंसान में कुछ ना कुछ कमी होती ही है, और वही कमजोरी हमारे और हमारे सपनों के बीच दीवार बनकर खड़ी हो जाती है। इसलिए ज़रूरत है कि हम जितना हो सके अपनी उन कमियों को दूर करें। ये हैबिट आपको एक सफल इंसान बनाने में पूरी हेल्प करेगी। तो अपने आप से क्या अफर्मेशन करनी है, क्या मैसेज देना है, इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपकी इच्छा, आपका लक्ष्य क्या है, और वैसे ही शब्दों का चुनाव करें जो आपको उस कार्य के लिए मोटिवेट करते हो।
We stand करता है विजुअलाइजेशन के लिए, मतलब आप अपने ब्रेन में वो मेंटल इमेजेस बनाएं जो आप लाइफ में पाना चाहते हो। ये आपके ब्रेन के लिए काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज है, जहां आप अपने सपनों को कल्पना के थ्रू पूरा होते हुए देख पाते हैं। बार बार इमेजिन करने से आपका ब्रेन आपको आपके गोल, आपके लक्ष्य की याद दिलाता रहता है, जिससे कि आप अपनी कोशिशों में और अच्छी तरह से लग जाते हैं। अक्सर देखा गया है कि स्पोर्ट्स प्लेयर बेहतर रिजल्ट पाने के लिए इस प्रोसेस का यूज करते हैं। अपनी जीत की कल्पना करते रहना आपके सपनों को पूरा करने में आपकी मदद करता है। बट हम में से बहुत सारे लोग अपने साथ बीती हुई दुखद घटनाओं को याद करते रहते हैं कि मेरे साथ ऐसा हुआ, इतना बुरा हुआ, मेरे साथ ये नहीं होना चाहिए था, एक्सेट्रा, जिससे हमें सिवाय दर्द और तकलीफ के कुछ नहीं मिलता। क्योंकि जो हो चुका है उसको तो हम बदल नहीं सकते, बट उसे याद करके हम अपनी जीत को ज़रूर खो देते हैं। तो बेहतर यही होगा कि हम अच्छी चीज़ों की कल्पना करें जो कि हमें इंस्पायर करे। तो ऐसे तीन स्टेप्स हैं जिनके यूज़ से आप अच्छी तरह से विजुअलाइज कर सकते हो। पहला, शांत रहने की कोशिश कीजिए और गहरी और लंबी सांसें लेते रहिए। दूसरा, अच्छे रिजल्ट्स की कल्पना कीजिए और सोचिए कि जो आप पाना चाहते हैं वो आपको मिल गया। खुद को यकीन दिलाने वाले शब्दों को मन में रिपीट करते रहे। और तीसरा, जैसा आप बनना चाहते हैं ना, बस उसकी कल्पना करें और खुद को अपने ख्यालों में एक खुशहाल व्यक्ति दिखाए जो अपने सभी काम अच्छे से कर रहा है। ई का मतलब है एक्सरसाइज। सुबह की जो एक्सरसाइज होती है वो हमारे शरीर और दिमाग को बहुत फायदा पहुंचाती है। आप इसे अपनी हैबिट बनाएं और ये आपकी मॉर्निंग को एनर्जी से भर देगा। और जब आप स्वस्थ रहेंगे तो खुद ही बेहतर विचार आपके दिमाग में आने लगेंगे और आपको फोकस करने में भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। एक्सरसाइज करने से हमारे अंदर कई पॉजिटिव चेंजेस आते हैं और हमारा मन और दिमाग शांत होने लगता है और हमारी एनर्जी सही डायरेक्शन में फ्लो होने लगती है। इसलिए किसी ना किसी टाइप की एक्सरसाइज ज़रूर करें। बेशक आप एक मिनट के लिए जंपिंग जैक क्यों ना करें, बट एक्सरसाइज करें। आर का मतलब है रीडिंग। बुक्स पढ़ना एक ऐसी हैबिट है जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से चेंज कर देती है। ये इकलौती हैबिट है जिसको अपनाने से आपकी जीत पक्की है और इसीलिए हमने ये चैनल booksbrain बनाया है। जितना ज़्यादा आप बुक्स को पढ़ते हैं या सुनते हैं, उतने ही आपको ज़्यादा आइडियाज़ आते हैं जिनको आप अपनी ज़िंदगी में अपनाकर सक्सेसफुल बन सकते हैं। तो बुक्स पढ़ने का मतलब सिर्फ रीडिंग करना नहीं होता, इसका मतलब होता है कि आप उनके कई सालों का एक्सपीरियंस आप गेन कर रहे हो, उनके सही स्टेप्स और गलतियां, उन सब की नॉलेज आप ले रहे हो। और कहते हैं ना कि अगर आप खुद की गलतियों से सीखने बैठे तो पूरी लाइफ कम पड़ जाएगी। और ये जितने भी ऑथर्स, लेखक होते हैं, वो सभी अपनी लाइफ में वहाँ पहुँच चुके होते हैं जहाँ वो पहुँचना चाहते हैं। तो बेहतर है ना आप दूसरों के एक्सपीरियंस से भी सीखिए और बिना उन गलतियों को दोहराए आगे बढ़िए। अगर आपको रीडिंग करना पसंद नहीं तो कोई बात नहीं, बेशक थोड़ा ही सही, बट डेली कुछ पेज पढ़िए और आपको धीरे धीरे इसकी आदत लग जाएगी।
और आखिर में एस, एस का मतलब है स्क्राइबिंग, यानी कि लिखना। लिखने से आप अपने अंदर चल रहे इमोशंस को शब्दों के रूप में व्यक्त कर पाते हैं। इससे आपको अपने अंदर दबी हुई फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने का मौका मिलेगा और आप खुद को और भी बेहतर तरीके से समझने लगेंगे। जो कुछ भी आप अच्छा या बुरा फील करते हैं उसे लिख डालिए और फिर अपने आइडियाज़ को लिखिए, जिससे आपको पता चलेगा कि आप अपने गोल के कितने पास हो या दूर। और याद रखें, ये सब कुछ आसान है, बस अगर आप मान ले कि आसान है। शुरुआत में आपको इसके लिए प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी, बट फिर धीरे धीरे आपको ये सब कुछ आसान लगने लगेगा। और इन हैबिट्स को आप सेवर्स के नाम से याद रख सकते हैं। अब आप कहेंगे चलो ठीक है, क्या करना है ये तो बता दिया, बट सुबह जल्दी उठे कैसे? तो बेफिक्र रहिए, इसके लिए भी मैं आपको पांच सिंपल टेक्निक बता देता हूँ। पहली, रात को सोने से पहले ही अपने अगले दिन की प्लानिंग कर लीजिए, जैसे कि सुबह उठने के बाद आप क्या करोगे। दूसरा, अपनी अलार्म घड़ी को, या अगर आप अपने फ़ोन में अलार्म यूज़ करते हो तो अपने फ़ोन को अपने बेड से थोड़ा दूर रखिए, जिससे सुबह उसको बंद करने के लिए आपको उठकर जाना पड़े और इस प्रोसेस से आप नींद से तो बाहर आ ही जाओगे। तीसरा, उठने के बाद आप ये मान ले कि चाहे आपकी नींद की ड्यूरेशन कितनी भी रही हो, बट आपकी नींद की ज़रूरत पूरी हो चुकी है, जो आपके लिए काफ़ी है, और अब आप एक शानदार सुबह का आनंद लेने के लिए तैयार हैं। चौथा, उसके तुरंत बाद सुबह उठते ही अपने दांतों को ब्रश कीजिए। उस टाइम थोड़ा आपको आलस आ सकता है, बट जब एक बार ब्रश करना स्टार्ट कर देंगे तो आप एकदम फ्रेश और एक्टिव फील करने लगेंगे। पांचवा, अपने दिन की शुरुआत पानी से कीजिए। एक या दो ग्लास गर्म पानी या नॉर्मल, जैसा भी आपकी बॉडी के लिए सूटेबल हो। और इसके बाद क्या करना है वो मैं आपको बता ही चुका हूँ। तो शुरू में थोड़ा एफर्ट लगेगा, बट कुछ दिनों के बाद आप अपने मिरेकल मॉर्निंग रूटीन से अपनी लाइफ में हो रहे मिरेकल को भी देख पाओगे। तो गाइज, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और इसी बात पर एक लाइक तो बनता ही है। और अगर आपको सही लगे तो अपने चाहने वालों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो से बेनिफिट उठा सके और अपनी लाइफ में मिरेकल ला सके। Thank you so much for watching.